आप जैसे कितने आए और कितने गए चिन्नई में स्मरती इरानी ने रहुल गांदी पर बोला हमला आप देख रहे हैं दखबरदार न्यूस ये न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाज है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब को खबरदार केंद्रिया महिला एवं बालविकास मंत्री स्मरती इरानी ने शनिवार को चेन्नई के वेपेरी जिले में वाई-म्स ये सभागार में मध्य चेन्नई के भाजपा उमीदवार विनोज पी सेलवं के समर्थन में चुनाव प्रचार किया केंद्रिया महिला एवं बालविकास मंत्री इश्मरती रानी ने शनिवार को चेन्नई के विपेरी जिले में वाई-म्स ये सभागार में मध्य चेन्नई के भाजपा उमीदवार विनोज पी सेलवं के समर्थन में चुनाव प्रचार किया इस दोरان उन्होंने राहुलदांधी पर हमला बोला साती आयोधिया राम मंदिर की ठान बरतिष्ठा समारों के विरोध में बोलने वाले विपक़्ी दलों को ले कर भी बयान दिया सवा को सम्मोजित करते हुए इस मुलतिरानी ने आयोधिया में राम मंदिर के पूरा होने के महत्व पर भी अपनी बात रखी तो बता दें केंद्रिया मंत्री ने कहा इस देश में ऐसे राजे भी हैं जहां इंडी गडवंदन के सहयोगियों ने जय श्री राम कहने पर लोगों की हत्या कर भी यह पस्चे मंगाल और केरल में हुआ आज ही हमारा सबसे बड़ा सौभाग्य है कि हम यहां भगवान राम की चरणों में सिर्व जुखाए करे हैं मालूम हो कि आयोधिया में प्राण प्रतिष्ठा समारोव 22 जनवरी 2024 को गुआ था जिसमें देश के हजारों नामचीन हस्तियां और नेता मंत्री शामिल हुए थे इस बीच राजिस्तान में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने शनिवार को कॉंग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि पार्टी ने आयोधिया राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा समारोव का इस हद तक विरोग दिया कि उसने इस कारेक्रम में भाग लेने वाली पार्टी के एक सदस्य को 6 साल के लिए निसकाशित कर दिया अजमेर में जनसभा को संबोधित करते हुए फियर मोधी ने सभा से पूछा कि क्या वे खुश है कि राम मंदिर बनाया गया है केंद्रिय महिला एवं बालविकास मंत्री स्वरति इरानी ने राहुल गांदी पर निशाना साथा चेंड़ी में शनिवार को एक रैली को संबोधित करते हुए केंद्रिय मंत्री ने कहा कि अगर मेरी आवाज राहुल गांदी तक मेरी आवाज पहुच रही है तो मैं उनसे कहना चाहूंगी कि आपके जैसे कई लोग आए और चले गए हिंदोस्तान था है और हमेशा रहेगा केंद्रिय मंत्री ने सेंट्रल चिन्नाई से बीजेपी के कैंडिडेट विनोज वी सेलवं के समर्थन में विपेरी इस्तित वाई एंसी ऑडिटोरियम में एक रैली की इस दोरान मच से राहुल गांदी पर हमला बोला राममंदिर को लेकर हमला बोला स्मृति रान इसकी तारीक भी बना गई और रहुश्री राम की क्रपा देखिये जो लोग भगवान श्री राम के गात्रित्व को ननकार रहे थे उनहें भी प्रान प्रतिष्ठा के लिए के लिए बुलाये गया से साल के लिए पार्टी से निलंबित कर दिया अजमेर में रैली में मौजूद लोगों से पूछा कि आप लोग राम मंदिर बनने से खुश है या नहीं रान प्रदिश्टा में शामिल होने का विरोध किया गया क्या यह सही है क्या आप राम के विना देश की कल्पना कर सकते है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजिनियरिंग से लेकर आ विजिट ता मांटें कैफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियर बाइस सुहागी बाइपास